आपके मन में किस तरह के विचार भरे हुए हैं? क्या आप इमानदारी और इज़त के बारे में सोचते हैं? क्या आप शान्ती और सुक्सुभिदा देने वाली चीजों के बारे में सोचते हैं? क्या आपके सपने हैं? इस वीडियो में आप थोड़ स्यानी की विचारू की शक्ति के वारे में सीखेंगे चलिए जोन की कहानी को सुनते हैं जोन का जनम एक गरी परिबार में हुआ था उसके पिता हमेशा शाब के नशे में चूर रहा करते थे और मा हर छोटी बात पे गुस्सा किया करते थी जोन को अपने पेरेंस से एक अच्छा करेक्टर और सेल्फ डिसिप्लिन सीखने को नहीं मिला जोन जब छोटा था तो सब ये तादागरी किया करता था जब थोड़ा बड़ा हुआ तो ड्रक्स लेने लगा और चोरी करने लगा जोन बहुत दुखी था तकली में था उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसकी जिंगी किस दिशा में जा रही थी वे कुछ समझ भी नहीं पा रहा था उसे लगने लगा कि वे अब किसी काम का नहीं है जोन का ना तो कोई परिवार था ना ही कोई दोस्त ना तो जोन के पास पेसे थे ना ही कोई चोब थी ना ही घर जब एक दिन जोन सोके उठा तो वो सोचने लगा अब बहुत हो चुका मुझे अपनी इस जिन्दी को बदननी है धीरे धीरे करके उसकी सोच बदनने लगी अब उसके मन में सही विचार आने लगे अब उसे एक परिवार की कमी घर रही थी वो अपनों का साथ चाता था वो अब चाता था कि वो एक अच्छा पिता बन सके ताकि अपने बच्चों को धे सारा प्यार दे सके वो अपनी पेरेंस की तरह नहीं उसकी इच्छा एक अच्छे पिता बनने की थी उसने कड़ी महनत की जितना हो सकता था उतना उसने अलग-अलग स्किल को सीखता किया आखिरकार उसके जीवन में एक अच्छी लड़की आए उसके साथ उसने अपने ने जीवन की शुरुआर की उनका घर बहुत ही छोटा था लेकिन उन्होंने अपने बच्चों को प्यार बड़ा महौल दिया जोन अब एक बहुत प्यार करने वाला पती और पिता बना बिल्कुल जोन की तरह आप भी अपनी चिंगी को बदल सकते हो पहले से बहतर बना सकते हो इसकी शुरुआत आप कुछ अच्छे विचारों से कर सकते हो आपके थोर्स एक बीज की तरह होते हैं इन बीजों से जो पोधे निकलते हैं वे हैं आपके एक्शन आपके थोर्स आपके हर एक्शन पे असर डालते हैं चाहे वो अचानक हो या जिनकी कलपना आपने नहीं की हो इसलिए आपको अपने थोर्स यानि की विचारों को पोस्टिव रखना होगा ताकि आप अपनी लाइफ में पोस्टिव चेंज ला पाए इसकी शुरॉत आप आज सही कर सकते हो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक, शेर, सबस्क्राइब कर सकते हो आप बता सकते हो कि आपको इस वीडियो में कौन सी चीज अच्छी लगी तो आप हमें कॉमेट करके बता सकते हो Thank you for watching in this video